सलमान खान और कैटरीना कैफ की फिल्म Tiger 3 इसी हफ्ते यानी कि रविवार के दिन, दिवाली के दिन रिलीज होने जा रही है। कैसा रहेगा इस फिल्म का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन? क्या ये फिल्म सलमान खान के ऑरा के मुताबिक बॉक्स ऑफिस पर बहुत अच्छा बिजनेस करेगी या नहीं, इस बारे में हम बात करेंगे जाने माने ट्रेड एक्सपर्ट कोमल नाहटा से, जो इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत बहुत स्वागत है, काफी दिनों बाद हमारी बात हो रही है। सबकी एक्सपेक्टेशंस काफी हाई है, खासकर पठान और जवान ने जो बिजनेस किया है और गदर टू, गदर टू, तो अब एक्सपेक्टेशन ऐसी हो गई है कि हर फिल्म, बड़ी फिल्म 500 करोड़ का बिजनेस करे, 1000 करोड़ का बिजनेस करे, एक नया बेंचमार्क सेट हो गया है।
और गदर टू।
सलमान खान बहुत बड़े स्टार हैं और ये एक सक्सेसफुल फ्रेंचाइज है टाइगर, टाइगर सीरीज में। आ, क्या कहेंगे कि क्या कैसा बिजनेस कर सकती है इस, आ, इसलिए भी मैं ये सवाल पूछ रहा हूं क्योंकि ये दिवाली के दिन रिलीज हो रही है।
देखिए, मैंने फिल्म देखी नहीं है, लेकिन फ्रेंचाइज बहुत बड़ा है, सलमान खान है, यश राज फिल्म्स की फिल्म है, तो आसार ऐसे नज़र आ रहे हैं, एडवांस बुकिंग इतनी टेरिफिक है, तो आसार ऐसे नज़र आ रहे हैं कि फिल्म जम के बिजनेस करेगी। और जो आपने कहा कि अब कोई भी बड़ी फिल्म आती है तो ऐसे लगता है 400 और 500 करोड़ करनी चाहिए, ये उस किस्म की फिल्म लग रही है। इन ऑल प्रोबेबिलिटी ये बहुत बहुत बड़ी ब्लॉकबस्टर होगी।
अच्छा, ऐसा लग रहा है। और सर, ये ऐसा शायद ही, ये शायद पहला इंस्टेंस है, अगर आप मुझे करेक्ट करें, अब हिंदी सिनेमा के इतिहास को आप ज़्यादा बेहतर जानते हैं, क्या कोई फिल्म कभी रविवार के दिन हिंदी फिल्म रिलीज हुई है? ये फिल्म रविवार के दिन रिलीज होने जा रही है और खासकर दिवाली के दिन। और दिवाली के दिन अक्सर लोग सिनेमा देखने नहीं जाते, उनके घर में तमाम तरह के रीति रिवाज निभाए जा रहे होते हैं, त्यौहार का दिन होता है, तो उस लिहाज से क्या लग रहा है ओपनिंग डे को लेकर?
ऐसे पास्ट में भी हुआ है, अब संडे हो या मंडे हो, दिवाली के रोज फिल्म रिलीज हुई है, क्योंकि Friday Saturday in the past pre Diwali days रहे हैं, तो लोग कतराते हैं, बड़ी फिल्मों के प्रोड्यूसर्स कतराते हैं उन दिनों में अपनी फिल्म को लाने में। तो ये भी ऐसा ही है, संडे को रिलीज हो रही है। यस, मैं मानता हूं कि लक्ष्मी पूजा के दिन शोज थोड़े बहुत अफेक्ट होते हैं, बिकॉज हिंदू हाउस होल्ड में पूजा होती है, लोगों का आना जाना रहता है वगैरह वगैरह। लेकिन नॉन हिंदूज जो हैं वो उस छुट्टी का फायदा लेकर सिनेमाघर तक जाते हैं। एक और बात है, कुछ सिनेमाज स्पेशली नॉर्दर्न इंडिया में कुछ सिनेमाज कुछ शोज रद्द कर देते हैं, वो शोज नहीं करते हैं। उनका ये कहना है कि हमारा स्टाफ भी घर जाके पूजा करेगा, तो एक आध शो, एक, एक दो शो, एक दो शो काफी सिनेमाज में बंद रहते हैं। इसके बावजूद मेरे ख्याल से दिवाली पर रिलीज करना उचित इसलिए है क्योंकि ये सलमान खान की फिल्म है, बड़े फ्रेंचाइज की फिल्म है, यश राज की फिल्म है, इसलिए उन्हें लगा, यश राज फिल्म्स को लगा कि फ्राइडे और सैटरडे तो क्लियरली प्री दिवाली डेज है, उनमें कलेक्शंस कम होंगे, तो वो जो बेंचमार्क फिगर चाहिए, एक धांसू opening, fantastic opening, plus
हम्म।
अगर फ्राइडे को रिलीज होती तो फ्राइडे सैटरडे कमजोर होते और सात दिनों तक हाई परसेंटेज, फर्स्ट वीक का परसेंटेज, शेयरिंग परसेंटेज हाई होता है। लेकिन अगर ऑड डे रिलीज होती है तो आठ दिन तक वो हाई परसेंटेज मिलता है। तो उसका फायदा भी उठाने के लिए उन्होंने संडे को रिलीज की है।
तो आप इसे एक अच्छी स्ट्रैटेजी मानते हैं अगर रविवार के दिन रिलीज कर रहे हैं ये फिल्म तो?
हंड्रेड परसेंट, क्योंकि नहीं तो प्री दिवाली डेज दो दिन बहुत, मतलब बहुत तो आ, कहना गलत होगा, लेकिन कमजोर होते हैं और संडे को दिवाली का फर्क पड़ेगा, लेकिन प्री दिवाली डेज से तो बेहतर होंगे कलेक्शन। तो बिल्कुल सही स्ट्रैटेजी है।
सही स्ट्रैटेजी। पठान और जवान और गदर टू इसलिए इतनी बड़ी हिट फिल्म साबित हुई क्योंकि मल्टीप्लेक्स के अलावा सिंगल स्क्रीन्स के दर्शक भी फिल्म देखने गए, जो देश भर के जो सिंगल स्क्रीन है उनमें भी ये फिल्में चली। क्या आप ऐसा मान, मानते हैं, क्या आपको ऐसा लगता है कि ये Tiger 3 भी सिंगल स्क्रीन में भी मल्टीप्लेक्स के अलावा अच्छा बिजनेस करेगी?
हंड्रेड परसेंट, क्योंकि एक्शन फिल्म है और एक्शन फिल्में अक्सर, जैसे पठान, जवान, गदर टू, एक्शन फिल्में अक्सर सिंगल स्क्रीन सिनेमा ऑडियंसेस बेहद पसंद करती है। क्योंकि टाइगर फ्रेंचाइज ही एक्शन वाला फ्रेंचाइज है, of course, plus Salman Khan masses के हीरो है एंड uh, मुझे कोई शक नहीं है कि single screen cinemas and multiplexes सारी ऑडियंस इस फिल्म को थम्स अप देगी।
आ, सलमान खान की जो पिछली फिल्म थी किसी का भाई किसी का जान, उसने अच्छा परफॉर्म नहीं किया था। उससे पहले भी सलमान की दो तीन फिल्में आई, उन्होंने अच्छा परफॉर्म नहीं किया बॉक्स ऑफिस पे। अगर बहुत बड़े हिट की बात की जाए तो हमें याद आता है सलमान खान की बजरंगी भाईजान ने 500 करोड़ का global box office collection, Sultan ने इतना बड़ा बिजनेस किया था। उसके बाद इतनी बड़ी हिट जैसे सलमान चाहते हैं वो उनके हिस्से नहीं आई है। तो ये जो ट्रैक रिकॉर्ड अगर देखा जाए उसके लिहाज से क्या लगता है कि सलमान उस सिलसिले को तोड़ पाएंगे और एक बहुत बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्म देंगे?
हंड्रेड परसेंट, वही मैं कह रहा हूं। पब्लिक ये नहीं सोचती कि लास्ट दो फिल्में नहीं चली इसलिए अभी सलमान की फिल्म नहीं जाओ, ऐसा नहीं सोचती है। फिल्म अच्छी होती है तो वो दौड़ के जाएंगे और इस फिल्म के सारे आसार ऐसे नजर आ रहे हैं। एडवांस बुकिंग एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है, हमें ये नहीं भूलना चाहिए। तो एडवांस बुकिंग इंडिकेट करती है कि कितनी चाहत है, कितनी भूख है, कितनी प्यास है पब्लिक को और पब्लिक में इस फिल्म को देखने के लिए।
तो एडवांस बुकिंग आपके हिसाब से सिंगल स्क्रीन में भी अच्छी है और मल्टीप्लेक्स दोनों में अच्छी है?
Oh yes, oh yes, single screen cinemas में तो कई जगह पर लाजवाब एडवांस बुकिंग है, लेकिन मल्टीप्लेक्सेस में भी टेरिफिक एडवांस बुकिंग है।
एक जाते जाते एक आखिरी सवाल, आ, पहली जो टाइगर सीरीज की जो पहली फिल्म थी वो कबीर खान ने डायरेक्ट की थी और उसके बाद अली अब्बास जफ़र ने दूसरी फिल्म टाइगर जिंदा है डायरेक्ट की थी और जो तीसरी फिल्म है Tiger 3 वो मनीष शर्मा ने डायरेक्ट की है। तो ऐसे में क्या एक्सपेक्ट करना चाहिए इस फिल्म से?
एक्शन के अलावा सलमान खान का ऑरा तो है ही, यशराज का बैनर तो है ही, लेकिन आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं इस फिल्म से? क्या कितना कुछ अलग होगा और कितना कुछ पहली दो फिल्मों से बड़ा हो सकता है, बेहतर हो सकता है, भव्य हो सकता है?
मेरे ख्याल से एक्शन पिछली दो फिल्मों में भी टेरिफिक था, क्योंकि एक्शन ने स्ट्राइड्स लिए हैं। अब नए नए किस्म के एक्शन सीन्स हैं। मेरे ख्याल से एक्शन लाजवाब होगा। प्लस इसमें एक फैमिली सेंटिमेंट वाला थ्रेड नजर आ रहा है, जब सलमान अपने बेटे के बारे में बोलता है यस, तो मेरे ख्याल से ये दो बातें बहुत नवी होगी।
परिवार के बारे में।
एक्शन तो है, लेकिन एक्शन का स्केल और एक्शन का आ, आ, की क्वालिटी भरपूर और बेहतरीन होगी। और ये फैमिली सेंटिमेंट, मेरे ख्याल से इन दो सेंटिमेंट्स ने, देशभक्ति की भावना और फैमिली सेंटिमेंट्स, इन दो सेंटिमेंट्स ने खूब काम किया था इन गदर टू, और इस फिल्म में भी यही होने वाला है।
बस एक छोटी सी चीज और आ, कि कोई नंबर देना चाहेंगे कितनी बड़ी हिट हो सकती है कोई?
नहीं, वो फेयर नहीं होगा नंबर देना, बिकॉज मैंने फिल्म देखी नहीं है, लेकिन हंच बोलता है कि 400 करोड़ से कम तो नहीं कर सकती है। अब 400 करोड़ से सवा चार सौ, साढ़े चार सौ, पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ, पौने छह सौ करोड़, वो नहीं कहना, वो कहना बहुत ही मुश्किल है क्योंकि फिल्म नहीं देखी है। लेकिन जो एडवांस बुकिंग वगैरह है उससे ऐसे लगता है कि 400 करोड़ तो इज अ गिवन।
चलिए, एबीपी न्यूज़ से खास बातचीत करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आपने इतने विस्तार से बताया कि Tiger 3 कैसा परफॉर्म कर सकती है। तो ये थे हमारे साथ जाने माने ट्रेड एक्सपर्ट कोमल नाहटा, जो बता रहे थे हमें कि सलमान खान और कैटरीना कैफ यशराज बैनर की जो फिल्म है Tiger 3, उसके बॉक्स ऑफिस पर चलने की संभावना बहुत बड़ी है और ये एक बहुत बड़ी मॉन्स्टर हिट साबित हो सकती है। कैमरामैन इरफान के साथ रवि जैन, ABP न्यूज़ मुंबई।